जय श्री राम मित्रों। Dictation स्टार्ट। अभियुक्तगण के विरुद्ध भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा दो सौ चौरानवे कौमा तीन सौ तेईस, सहपठित धारा चौंतीस कौमा तीन सौ चौबीस एवं पाँच सौ छः भाग डैश दो के अंतर्गत इस आशय का आरोप है कि उन्होंने दिनांक बाईस दो दो हज़ार चौदह को समय दस बजे स्थान फरियादी की दुकान के सामने चक रामलाल पर फरियादी को अश्लील गालियाँ उच्चारित कर उसे व अन्य सुनने वालों को क्षोभकारित किया एवं फरियादी विनोद की मारपीट करने का सामान्य आशय बनाया और उक्त आशय के अग्रसरण में आहत विनोद को लाठी से मारपीट कर उसे स्वेच्छया उपहतिकारित की एवं फरियादी विनोद को दांतों से काटकर स्वेच्छया उपहतिकारित की तथा फरियादी को संत्रासकारित करने के आशय से फरियादी को जान से मारने की धमकी देकर आपराधिक अभित्रास कारित किया। विराम। पैरा चेंज। प्रकरण में अविवादित तथ्य यह है कि फरियादी विनोद एवं आहत राहुल यादव की ओर से विधिक प्रतिनिधि ओब्लिक पुत्र रवि तथा अभियुक्तगण द्वारा आवेदन पत्र अंतर्गत धारा 320 कोष्टक एक कोष्टक कोमा कोष्टक दो कोष्टक कोमा एवं कोष्टक चार कोष्टक दंड प्रक्रिया संहिता दिनांक आठ एक दो हज़ार चौदह को प्रस्तुत किया गया था कोमा जो न्यायालय के आदेश दिनांक आठ एक दो हज़ार चौदह के माध्यम से स्वीकार कर अभियुक्तगण को धारा दो सौ चौरानवे कोमा तीन सौ तेईस कोमा सपठित धारा चौंतीस कोमा तीन सौ चौबीस एवं पाँच सौ छः भाग डैश दो भारतीय दंड संहिता कोमा 1860 के अपराध के आरोप से दोषमुक्त घोषित किया गया है। विराम। पैरा चेंज। अभियोजन का मामला संक्षेप में इस प्रकार है कि दिनांक सत्रह दो दो हज़ार चौदह को रात्रि करीबन दस बजे फरियादी विनोद अपनी दुकान के सामने कुर्सी पर बैठा था। तभी असलम आया और बोला कि यहाँ कुर्सी डालकर क्यों बैठा? विराम। उसने कहा कि उसकी दुकान है कॉमा वह अपनी दुकान पर बैठा है। विराम। इसी बात के ऊपर असलम उसे गंदी डैश गंदी माँ डैश बहन की गालियाँ देने लगा। विराम। उसने गाली देने से मना किया तो असलम ने उसे लाठी मारी कोमा जो उसके बाईं तरफ बखोरा में लगी कॉमा तब तक जावेद व रियाज खान आ गए विराम। तीनों ने उसे पकड़कर जमीन पर पटक लिया और तीनों ने उसकी लात डैश घूंसों से मारपीट की विराम। जावेद ने उसकी पीठ में दाहिने तरफ दांतों से काट लिया विराम। वह चिल्लाया तो उसका बड़ा भाई अमित एवं मुकेश तथा उसकी पड़ोसी रेखाबाई आ गई कॉमा जिन्होंने बचाने की कोशिश की तो जावेद ने रेखा को धक्का मारा कॉमा जिससे वह नीचे गिर गई विराम। बड़े भाई अमित व मुकेश ने घटना देखी व बीच डैश बचाव कराया विराम। जाते समय तीनों कह रहे थे, आज तो बचा लिया कॉमा आइंदा जान से खत्म कर देंगे विराम। फरियादी ने घटना की शिकायत थाना आर के पुरम में की थी विराम। फरियादी की शिकायत के आधार पर थाना के अपराध क्रमांक बारह ओब्लिक दो हज़ार चौदह धारा तीन सौ तेईस कौमा दो सौ चौरानवे कौमा पाँच सौ छः सपठित धारा चौंतीस भारतीय दंड संहिता कौमा अठारह सौ साठ के तहत अभियुक्तगण के विरुद्ध प्रथम सूचना रिपोर्ट पंजीबद्ध की गई विराम। प्रकरण अन्वेषण में लिया गया विराम। अन्वेषण के दौरान घटनास्थल का नक्शा मौका निर्मित किया गया विराम। फरियादी व साक्षीगण के कथन लेखबद्ध किए गए विराम। आहतगण का चिकित्सीय परीक्षण कराया गया विराम। अभियुक्तगण को गिरफ्तार कर गिरफ्तारी पत्रक निर्मित किए गए विराम। स्टॉप। धन्यवाद।
Audio Jungle.